अगर आप ज़्यादा कमीशन के लालच में कंपनी में एंट्री लेते हैं तो आपके साथ बहुत ही बड़ा धोखा होने वाला है और कंपनी में ही सिर्फ काम कर रहा है। बहुत सारा कंपनी का ऑफर मिल रहा है आईडी के लिए, कॉल भी आ रहा है, सर आईडी ले लीजिए, हम लोगों का प्लेटफॉर्म यूज़ की। यूनियन बैंक का जो पहले दस हज़ार का लिमिट था, अभी वो एपीएस में एक दिन में आप ओनली फाइव थाउजेंड ही निकाल। अगर बात करें आईडीबीआई बैंक का, तो आईडीबीआई बैंक ने भी आपको लिमिट जो है पाँच हज़ार का कर दिया गया है। Welcome back to coin solution YouTube channel friends. आज का इस वीडियो में हम लोग वर्तमान का Aeps platfrom का ऊपर बातचीत करेंगे और दो हज़ार तेईस में Aeps platfrom किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है और Aeps platfrom को नेक्स्ट फ्यूचर क्या है, अभी वर्तमान में Aeps platfrom में क्या क्या चीज़ हो रहा है जो आप लोग को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज का इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पूरा Aeps platfrom को लेके। बहुत सारा कंपनी में आप लोग काम करते आ रहे हैं, हम लोग भी Aeps platfrom लेके आप लोगों को सर्विस देते हैं। जो भी कंपनी वर्तमान में अच्छा परफॉर्म करता है, जो कंपनी हम लोगों को अच्छा लगता है, उनका वैल्यूएशन, उनका सर्विस सपोर्ट, उनका प्रोडक्टिविटी और फ्यूचर का जो प्लानिंग है उसका ऊपर डिपेंड करके ही हम लोग आप लोगों को Aeps platfrom में एंट्री कराते हैं बहुत सारा कंपनी के थ्रू। तो आप लोग को एक बात बहुत अच्छे से समझना चाहिए कि वर्तमान में आप किसी भी Aeps platfrom में जब काम करने जा रहे हैं तो आपको कमीशन के लिए काम नहीं करना है। मतलब बहुत सारा कंपनी अगर आपको ऑफर करते हैं कि सर मेरा जो प्लेटफॉर्म है ये आप इस्तेमाल कीजिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमीशन मिल जाएगा, आपको इतना कमीशन मिलता है, इसमें ये छूट है, तो कमीशन के पीछे आपको काम नहीं करना है। दो हज़ार तेईस में अगर आप है तो आपको कमीशन को देख के काम नहीं करना है। अगर आप कमीशन देख के कोई Aeps platfrom में एंट्री लेते हैं, आप काम करते हैं Aeps platfrom में, तो आपके साथ बहुत ही बड़ा धोखा हो सकता है। क्योंकि अगर बैंक कंपनी को कमीशन अगर कंपनी को ही नहीं मिलता है तो वो कंपनी आपको कैसे ये कमीशन दे सकता है। और रिटेलर के ऊपर जो डिस्ट्रीब्यूटर है, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर है, उन लोगों को भी कंपनी को कमीशन देना रहता है। तो अगर रिटेलर को ही ज़्यादा से ज़्यादा कमीशन देंगे तो कंपनी के पास भी कुछ कमीशन अगर वो लोग नहीं रखता है तो कंपनी जो है कैसे स्टेबल होगा, कंपनी कैसे अपना कंपनी को रन कैसे कराएगा, उनका तो भी कुछ खर्चा है उनका। तो कमीशन देख के अगर आप ज़्यादा कमीशन के लालच में कंपनी में एंट्री लेते हैं तो आपके साथ बहुत ही बड़ा धोखा होने वाला है और बहुत सारा धोखा हो भी रहा है और हो गया है ऑलरेडी। ऐसे भी बहुत सारा कंपनी है, इससे पहले मैं, मैं वीडियो बनाया था कि Aeps platfrom को बंद करके किसी दूसरा बिजनेस में घुस गया है। तो इसलिए आप ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म देके एंट्री कीजिए। आप लोग ऐसे भी रिटेलर हैं जो हम लोगों को पूछते हैं कि सर आप लोग तो Aeps platfrom को लेके काम करते हैं और बाकी Banking product को लेके भी काम करते हैं, तो आपके पास कौन कौन सा आईडी है, आप ये कंपनी का आईडी हम लोग को दे सकते हैं या नहीं दे सकते। इसलिए ये वीडियो में बनाने के लिए प्रयास किया हूँ कि हम लोग अभी ओनली दो तीन कंपनी में ही सिर्फ काम कर रहा है। बहुत सारा कंपनी का ऑफर मिल रहा है आईडी के लिए, कॉल भी आ रहा है, सर आईडी ले लीजिए, हम लोगों का प्लेटफॉर्म यूज़ कीजिए, आप अपना रिटेलर जोड़िए ये कंपनी में। लेकिन हम लोग ओनली दो या तीन कंपनी में अभी फ़िलहाल एपीएस का एंट्री कर रहे हैं रिटेलर का, अदरवाइज़ किसी भी कंपनी को प्रमोट भी नहीं करते हैं और ना ही वो कंपनी का आपको आईडी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। क्योंकि इससे पहले भी हम लोग बहुत सारा कंपनी में काम किया था, कंपनी में अभी भी हम लोगों का रिटेलर है जो कि काम करता है, लेकिन वो रिटेलर हम लोगों के पास नहीं है, किसी दूसरा जगह में चला गया है, या वो अगर किसी कंपनी में हम लोगों का ही अगर रोल नहीं है, हम लोगों का हाथ में कुछ नहीं है, तो आपका ऊपर अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो वो हम लोग कैसे आपको उसका सोल्यूशन दे सकते हैं। तो इसलिए हम लोग ने जो अभी रेपुटेड जो कंपनी है, जो कंपनी आपको अच्छा सपोर्ट देता है और उनका मार्केट वैल्यूएशन भी बहुत अच्छा है, वही कंपनी को लेके आप लोगों को वो कंपनी में आप लोगों को एंट्री कराते हैं, आप लोगों का रिटेलर डिस्ट्रीब्यूटर आईडी बनाते हैं। बाकी किसी भी कंपनी में हम लोग काम नहीं करते, क्योंकि उन लोगों का पॉलिसी हम लोग को अगर अच्छा नहीं लगता है तो वो कंपनी में हम लोग कोई भी आईडी वगैरह नहीं देता है। और अगर उन लोगों से कोई भी प्रपोजल आता है कंपनी के लिए तो वो हम लोग पहले से ही उन, उनको कंपनी को मना कर देते हैं, क्योंकि किसी भी कंपनी का अगर हम लोग प्रमोशन करेंगे तो वो कंपनी में अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो उसका उसका जिम्मेदारी हम लोगों को बांधता है, क्योंकि हम लोग ही आपको एंट्री किया है। तो इसलिए हम लोग ट्रस्टेड रेपुटेड कंपनी को छोड़ के किसी भी कंपनी का आईडी हम, हम अभी हम लोग प्रोवाइड नहीं कर रहे। पूरी तरीके से हम लोग एपीएस जो आईडी है वो देना बंद कर दिया है किसी दूसरे कंपनी का। ओनली एक या दो कंपनी का आईडी ही हम लोग अभी आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर बात करें एपीएस के फ्यूचर के, तो अभी वर्तमान में एपीएस का जो फीचर है धीरे धीरे से ख़त्म ही हो, हो जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी कंपनी है जिसका लिमिट भी बहुत ही कम कर दिया गया है। जैसे कि यूनियन बैंक का जो पहले दस हज़ार का लिमिट था, अभी वो एपीएस में एक दिन में आप ओनली फाइव थाउजेंड ही निकाल सकते हैं और नेक्स्ट डे पे वही आपका ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आप वो कस्टमर का दोबारा से एपीएस ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, वो भी मैक्सिमम आप पाँच हज़ार का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। दूसरा आपका बैंक ऑफ बड़ौदा तो पहले से उनका एपीएस पूरी तरीके से बंद कर दिया है, ओनली बैंक ऑफ बड़ौदा का बीसी पॉइंट से ही बैंक ऑफ बड़ौदा का ट्रांजेक्शन हो रहा है। बाकी अगर बात करें आईडीबीआई बैंक का, तो आईडीबीआई बैंक ने भी आपको लिमिट जो है पाँच हज़ार का कर दिया गया है, वही आप एक दिन में ओनली पाँच हज़ार मैक्सिमम विड्रॉल कर सकते हैं। तो ऐसा करके बहुत सारा कंपनी का नया नया रूल्स आ रहा है। एसबीआई का कुछ दिन पहले ही मोबाइल नंबर जो, जो कस्टमर का नहीं था वो कस्टमर का एपीएस ट्रांजेक्शन पूरी तरीके से बंद कर दिया था। जब कस्टमर ब्रांच में जाके मोबाइल नंबर लिंक किया है तब जाके आप एपीएस कर रहे हैं। तो सभी बैंकों का कुछ ना कुछ नया रूल्स रेगुलेशन आ रहा है, जो कि एपीएस मार्केट में अभी थोड़ा जो है बिजनेस डाउन ही चल रहा है मेरे हिसाब से। बाकी आप यूपीआई एंड माइक्रो एटीएम का जो बिजनेस है वो ग्रो हो रहा है, क्योंकि जिन लोगों को ज़्यादा अमाउंट चाहिए एक दिन में बीस तीस हज़ार, तो वो आप एटीएम से एटीएम के द्वारा निकाल सकते हैं। और यूपीआई तो बेस्ट ही है, क्योंकि अभी वर्तमान में ज़्यादा दुकान में, मतलब ज़्यादातर दुकान में आपको यही यूपीआई के ज़रिए ही पेमेंट ले रहे हैं और आपसे आप कस्टमर से थोड़ा ज़्यादा चार्ज लेके वो अमाउंट दे रहे हैं। लेकिन ध्यान रखें, ट्रस्टेड या आपका जान पहचान वाला कस्टमर का ही उनका यूपीआई से ही पेमेंट लीजिए। किसी दूसरे जगह से कॉल या कॉल या व्हाट्सअप के ज़रिए आप किसी दूसरे जगह दूसरे बंदे से पेमेंट ना लें, क्योंकि इससे पहले मैं आप लोगों को वीडियो बनाया था कि जो यूपीआई से अगर आप पेमेंट लेते हैं किसी फ्रॉड बंदे से तो आपका अकाउंट पे फीस हो सकता है, आपके ऊपर भी केस हो सकते हैं। तो अभी आप AEPS, UPI, micro ATM ये तीनों चीज़ से ही आपको बहुत ध्यानपूर्वक आपको बिजनेस कराना है ताकि आपका बिजनेस में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो इसलिए आप सावधान रहे, सतर्क रहे और आप अपना बिजनेस को लेके आगे बढ़ते रहिए और कोशिश करते रहिए कि किसी ट्रस्टेड Aeps platfrom को लेकर अगर आप काम करते हैं तो किसी ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म को लेके ही आगे बढ़िए। किसी मतलब कमीशन के लालच में किसी दूसरा कंपनी को चूज़ ना कर, इसमें आपका ही जो है बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए बस वीडियो इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को बैंकिंग रिलेटेड वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ।